हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम यूपी पुलिस कांस्टेबल के लिए सामान्य हिंदी का क्वेश्चन लेके आए हैं। तो चलिए देखते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, पश्चिमी हिंदी का विकास किस अपभ्रंश से हुआ है? ब्राचड़, शौरसेनी, मागधी, पैशाची। तो पश्चिमी हिंदी का विकास शौरसेनी अपभ्रंश से हुआ है, ठीक है। और हम आपको बता दें पश्चिमी हिंदी की बोलियां हैं ब्रज बोली है, बुंदेली है, खड़ी बोली और कन्नौजी। याद रखिएगा, ब्रज, बुंदेली, खड़ी बोली और कन्नौजी पश्चिमी हिंदी की हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, देवनागरी लिपि का विकास माना जाता है देववाणी, खरोष्ठी, ब्राह्मी, सिंधु लिपि। तो जो ब्राह्मी लिपि से माना जाता है देवनागरी लिपि का विकास, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जिस काव्य पंक्ति में प्रयुक्त किसी एक ही शब्द के एक से अधिक अर्थ हो उस पंक्ति में कौन सा अलंकार होता है? तो उस पंक्ति में रूपक, अनुप्रास, यमक, श्लेष, तो श्लेष अलंकार होता है, ठीक है। एक ही शब्द के कई अर्थ होते हैं तो इसका मतलब श्लेष अलंकार वहाँ पे होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, काली घटा का घमंड घटा उपयुक्त पंक्ति में कौन सा अलंकार है? यमक, उपमा, उत्प्रेक्षा, रूपक। देखिए काली घटा का घमंड घटा, एक है काली घटा, घटा घटा दो बार हुआ है तो एक घटा का अर्थ बादल है और दूसरे घटा का अर्थ आपका कम होना, तो इसका मतलब यहाँ पे यमक अलंकार हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में कौन सा बहुव्रीहि समास है? त्रिभुज, दशानन, सॉरी दशानन, नवरात्रि लोक, तो दशानन दस है आनंद जिसके अर्थात रावण, तो बहुव्रीहि समास। और जो त्रिभुज है, नवरात्र है और त्रिलोक है, इसमें आपका द्विगु समास हो जाएगा क्योंकि ये संख्या से शुरू हो रहा है, संख्या। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जब किसी पद की व्याख्या करना हो तो उसके संबंध में विस्तार से कुछ करना हो तो इनमें से किस विराम चिन्ह का प्रयोग होगा? ए, बी, सी, डी, ये होगा डी, जिसको विवरण चिन्ह कहते हैं, ठीक है, इसका प्रयोग होगा विवरण चिन्ह का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अयादि संधि का उदाहरण है उतयोग तथा है, तथा प्लस एव, अप प्लस ज, नौ प्लस एक नौ इक, ये नौ प्लस एक नौविक। यहाँ पे आओ आओ ये सब अयादि संधि का होता है, ठीक है। यहाँ पे अय आय आय हो जाए, औ औ हो जाता है, वहाँ पे अयादि संधि होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कार्यालय आदेश में अधिकारी का हस्ताक्षर किस स्थान पे आएगा? नीचे से दाहिनी ओर, नीचे दाहिनी ओर, नीचे बाईं ओर, ऊपर दाहिनी ओर, ऊपर बाईं ओर। तो आपका नीचे दाईं ओर होता है, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उससे अच्छा तो आप हैं में कौन सा कारक? अधिकरण, आपादान, संबंध, अरे करण और संबोधन। उससे अच्छे तो आप हैं, ठीक है, यहाँ पे आपका आपादान कारक हो जाएगा, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राम ने खाना खाया होगा। राम ने खाना खाया होगा में कौन सी क्रिया? अब अपूर्णभूत, संदिग्ध भूत, हेतु हेतु मदभूत, आसन्न भूत, तो संदिग्ध भूत होगा, ऑप्शन बी। ठीक है, जहाँ पे भी देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित वाक्यों में से कौन सा संदिग्ध भूतकाल का उदाहरण है? मैं सामान वहीं रखा था, मैंने वहीं सामान रखा था, मैंने वहीं सामान रखा होगा, मैंने वहीं सामान रखा था, मैंने वहीं सामान रखा होगा, ये संदिग्ध भूतकाल का उदाहरण है। मतलब इसमें यह संदेह बना रहता है कि भूतकाल में कार्य पूरा हुआ था कि नहीं हुआ था, यहाँ पे इसीलिए यहाँ पे संदिग्ध भूतकाल होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सूरज पढ़ा लिखा और अधिकारी बना का सरल वाक्य क्या है? सूरज ने पढ़ा इसलिए अधिकारी बना, सूरज ने पढ़ाई की तब वो अधिकारी बना, सूरज पढ़ लिख कर अधिकारी बना, सूरज पढ़ा लिखा अधिकारी बना, सूरज सूरज पढ़ लिख कर अधिकारी बना, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हथियाना में कौन सी क्रिया? प्रेरणार्थक, संयुक्त, अनुकरणात्मक, नाम धातु। तो यहाँ पे आपका देखिए संज्ञा या विशेषण से बनने वाली क्रियाओं को नाम धातु ही कहते हैं, तो यहाँ पे नाम धातु ही होगा। ठीक है, जैसे हथियाना, लजाना, रंगना, दुखाना, बतियाना, ये सब नाम धातु क्रिया, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मैथिली शरण गुप्त की यशोधरा है, पद का काव्य है, पद काव्य, चंपू काव्य, कविता। तो ये आपका चंपू श्रव्य काव्य का एक भेद है, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। इसमें चंपू श्रव्य काव्य में क्या होता है कि इसमें गद और पद का मिश्रण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, समूहार्थक शब्द को चिन्हित कीजिए, स्तवक, पुरुष, गमला, गुलाब। तो स्तवक समुनार्थक शब्द है, इसका अर्थ है फूलों का गुच्छा, ऑप्शन ए। गुलदस्ता या ढेर राशि, इसका स्तवक का अर्थ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विलोम की दृष्टि से एक युग्म अशुद्ध है। आयात का निर्यात सही है, दृश्य का अदृश्य सही है, प्रत्यक्ष का परोक्ष सही है, आमिष का निरामिष होता है ना कि सामिष होता है। ठीक है, तो ऑप्शन डी राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, किस विकल्प में सभी परस्पर पर्यायवाची है? पार्वती, रुद्राणी, भवानी, रीता, रिक्त, तिक्त, दानव, निशाचर, अंबक, मनोहर, स्प्रिया, निलय। तो ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। पार्वती, रुद्राणी, भवानी तीनों समानार्थक है, पर्यायवाची हैं, ठीक है। पार्वती के और भी पर्यायवाची हैं, जैसे उमा हुआ, शिवा हुआ, अपर्णा हुआ, गिरिजा हुआ, गौरी हुआ, ठीक है। और जो रीता रिक्त है ये जो आपका खाली के पर्यायवाची हैं, और तिक्त का मतलब तीखा हो, तीखा होता है। दानव निशाचर दो तो सेम है, मतलब राक्षस के पर्यायवाची है, लेकिन अंबक आँख का पर्यायवाची है। और मनोहर, मनोरथ, स्पृहा इच्छा के पर्यायवाची, लेकिन जो निलय होता है इसको घर बोलते हैं। तो ठीक है, पार्वती, रुद्राणी, भवानी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जब वाक्य की क्रिया के लिंग, वचन और पुरुष कर्ता तथा अथवा कर्म के लिंग, वचन और पुरुष के पुरुष के अनुसार न होकर एक वचन पुल्लिंग तथा अन्य पुरुष हो तो वाक्य में कौन सा वाच्य होगा? देखिए इसमें ना कर्मवाच्य, कर, कृतवाच्य, भाववाच्य इनमें से कोई नहीं, तो भाववाच्य होगा, ठीक है, क्योंकि ऐसी स्थिति में क्रिया अथवा भाव की प्रधानता हो जाएगी और कृतवाच्य में कर्ता की प्रधानता हो जाएगी, कर्मवाच्य में कर्म की प्रधानता होती है, तो लेकिन इसमें आपका भाववाच्य ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न शब्दों के युग विकल्पों में से सही अर्थभेद का चयन कीजिए। टुक, टूक। टुक का मतलब थोड़ा होता है, टूक का मतलब टुकड़ा होता है। ऑप्शन ए ही राइट हो जाएगा आपका। जैसे बोलते हैं दो टुक बात, यानी कि थोड़ी सी बात, ऐसे बोलते हैं ना, तो थोड़ा टुकड़ा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, देखते हैं प्रत्यय होता है शब्दांश, वाक्यांश, पदांश, पदांश। तो जो प्रत्यय विकारी शब्दांश होते हैं, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। प्रत्यय शब्द के अंत में जोड़े जाते हैं और उसके अर्थ में विशेषता प्रकट करते हैं। प्रत्यय का कोई अपना अर्थ नहीं होता है, तो प्रत्यय अविकारी शब्दांश होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जैसा करोगे वैसा भरोगे कौन सा सर्वनाम? पुरुषवाचक बिल्कुल नहीं, प्रश्नवाचक बिल्कुल नहीं, संबंधवाचक बिल्कुल निजवाचक में आप, मैं, मतलब अपने लिए होता है। और जो जैसा करोगे वैसा भरोगे, यहाँ पे संबंध दिखा रहा है, जैसा वैसा, तो ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अर्ध विवृत स्वर है, ठीक है, उ, ए, आ, ए, तो ए जो है आपका अर्ध विवृत स्वर है। जिन स्वरों के उच्चारण में जिह्वा अर्ध स्वर से, अर्ध संवृत से भी कम उठती है उसे अर्ध विवृत कहते हैं, ठीक है। ए हो गया आपका, ए हो गया आपका, ओ हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे ए दिया है और नहीं दिया तो नहीं तो अ भी होता है, अर्ध विवृत स्वर।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इनमें से अंतस्थ वर्ण है व, त, र, ए, औ। जो य, र, ल, व हैं वो आपके अंतस्थ व्यंजन कहलाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हिंदी वर्णमाला में अंग तथा अह क्या है? स्वर, व्यंजन, अयोगवाह, संयुक्त व्यंजन। तो आपका ऑप्शन सी राइट हो जाएगा, अयोगवाह ध्वनियां हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रत्युत्पन्नमति शब्द का वाक्यांश उत्तर न देने की क्षमता, जो फिर से उत्पन्न हुआ, जिसकी बुद्धि में नई नई बातें उत्पन्न होती, जो तत्काल सोचकर उत्तर दे सके। तो यहाँ पे है आपका इसका जो तत्काल सोचकर उत्तर दे सके, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये था यूपी पुलिस कांस्टेबल के लिए सामान्य हिंदी के क्वेश्चन, 25 क्वेश्चन थे। आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करिए, लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।